वंदे मातरम, मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 11th के जो स्टूडेंट्स हैं, मैं उनके लिए लेकर आया हूं कुछ खास। भाई हम लोग business studies पढ़ने वाले हैं और यहाँ पे चैप्टर नंबर वन जो है बहुत ही शानदार और जानदार चैप्टर है आपका। अब यहाँ पे चैप्टर नंबर वन में हम लोग आज जो सफरनामा में स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों, वो है हमारा यहाँ पे case study बेस्ड क्वेश्चन या हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। मतलब आपको क्वेश्चन पढ़ते से ही दिमाग लगाना पड़ेगा, कोशिश करनी पड़ेगी कि भैया इसका आंसर क्या हो सकता है। तो मतलब मेहनत तो दोस्तों यहाँ पे करना ही पड़ेगा। चलो हम लोग समझते हैं यहाँ पे दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है। यहाँ पे बोलता है Sachin father had gifted him his old laptop. ठीक है भैया, सचिन के फादर ने जैसे तैसे जुगाड़ तुगाड़ करके पैसा इकट्ठा करके उसको यहाँ पे ओल्ड लैपटॉप दिलवा दिया। Sachin wanted a latest laptop with some advanced feature on his coming birthday. But उसको क्या चाहिए था भैया, लैपटॉप तो चाहिए था, मगर उसको एडवांस फीचर के साथ चाहिए था और उसको किसमें चाहिए था, बर्थडे गिफ्ट में चाहिए था। As the old laptop was not needed by his father, अब यहाँ पे ये जो ओल्ड लैपटॉप है वो उसके फादर क्या बोल रहे हैं भाई, as the old laptop was not needed by his father, he decided to sell the laptop on the O L X dot com. अब उन्होंने बोला कि भैया जब इसको नहीं चाहिए तो इसको O L X dot com पे बेच दो and then purchase a new one. अब इसको बेचेंगे तो कुछ पैसा आएगा, उसी पैसे को मिला के हम लोग नया लैपटॉप खरीद लेंगे। यहाँ पे Sachin sold his laptop and was very delighted to make his first business deal. और उसने बोला कि भैया ये तो बहुत अच्छा है और नया लैपटॉप मुझे मिलेगा तो मैं एक अच्छी से बिजनेस डील यहाँ पे करूंगा। क्या बिजनेस डील है भाई? While making his purchase of a new laptop from Flipkart dot com, he read a notice about some relief material being collected for J and K flood relief work. ठीक है, उसने बोला कि भैया कुछ रिलीफ फंड इकट्ठा करना है, जे एंड के में कोई फ्लड आया है उसके लिए। He informed his friends about the relief mark material. ठीक है, और उसने बोला कि भैया रिलीफ मटेरियल मुझे यहाँ पे चाहिए। They formed a team of five student and decided to collect the material from their neighbourhood and send for relief work. ठीक है, और उन्होंने बोला कि यार नेबरहुड से भी हम लोग बात करें और ये जो भी मटेरियल ये हम लोग यहाँ पे पहुंचवाने का काम करेंगे। Can the transaction by Sachin be termed as business transaction? अब यहाँ पे देखिए क्या ये बिजनेस ट्रांजैक्शन है या नहीं है, ये पूछा जा रहा है। जम्मू एंड कश्मीर में फ्लड आई है, नेचुरल कैलामिटी आने पे हम लोगों को सहारा देना चाहिए कि पैसा कमाना चाहिए। ठीक है, वाई और why not, state the relevant future of the business. अब यहाँ पे आपको बताना है कि क्या सही तरीका होगा इसके एक्सप्लेनेशन का भाई। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से बिजनेस तो नहीं है दोस्तों, क्यों? क्योंकि वहां पे फ्लड आया है और ये बड़ी कठिन स्थिति में हमें सपोर्ट करना है। No, the reason is regularity is missing. ठीक है, बट यहाँ पे ये रेगुलरिटी नहीं है, इसीलिए ये बिजनेस नहीं है दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये रिलीफ फीचर की तरह दोस्तों यहाँ पे ये काम कर रहा है।
क्वेश्चन नंबर वन में हमें समझ में आया कि कहानी को समझना जरूरी है और फिर कंक्लूड करना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? Earning of profit can not be the objective of business. बोल रहा है कि अर्निंग ऑफ प्रॉफिट मतलब पैसा कमाना can not be the objective of business. भैया मगर बिना पैसे के कैसे करोगे बेटा बिजनेस? तो भाई बिजनेस के लिए तो प्रॉफिट अर्न करना पड़ेगा। Any more than the eating is the objective of earning, ठीक है ना भाई, कहीं ना कहीं खाने के जुगाड़ करना ही कहीं ना कहीं हमारे लिए मेहनत का काम होता है, मतलब मेहनत हम लोग खाने के लिए करते हैं, ठीक है। Do you agree with this statement, give reason to your support your answer, ठीक है। अब आपको रीजन बताना है और सपोर्ट करना है इस आंसर को। Yes, I agree with this statement. Like eating is essential for survival of any human being. जैसे ईटिंग बहुत जरूरी है सर्वाइवल के किसी भी बंदे के लिए, same way profit is essential and must for survival of any business. और प्रॉफिट भी जरूरी है सर्वाइवल ऑफ बिजनेस के लिए। But a person cannot survive for a long time, मगर यहाँ पे पर्सन बहुत लॉन्ग टाइम पे तक के सर्वाइव नहीं कर सकता। And cannot lead a healthy life only by eating. But वो सिर्फ खाना खाता रहेगा तो बहुत लंबा सर्वाइव नहीं कर पाएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि सिर्फ खाना खाएगा तो उसको डाइजेस्ट कब करेगा, डाइजेस्ट कब करेगा मतलब उसको यूज ही नहीं करेगा तो वो क्या करेगा, उसको बीमार कर देगा आगे चल के। A person has to perform other activities also such as social activity, religious activity and patriotic activity. मतलब देश के लिए उसको काम करना पड़ेगा, समाज के लिए उसको काम करना पड़ेगा, धर्म के लिए अपना काम करना पड़ेगा और लोगों के लिए भी इसको यहाँ पे काम करना पड़ेगा। तो सिर्फ खाने से और सिर्फ पैसा कमाने से जिंदगी नहीं। अब आगे हम लोग बात करते हैं भाई कि ऐसा ही बिजनेस में भी तो होता है, सिर्फ खाने से नहीं चलेगा ना भाई, सिर्फ कमाने से नहीं चलेगा, तो हमारी समाज के लिए भी हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती है दोस्तों, जिसको हम लोग सोशल ऑब्जेक्टिव कहते हैं। बट पैसा कमाना भी जरूरी है, जिसको हम लोग इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव कहते हैं। तो यहां बोलता है सिमिलरली अब business with sole motive of earning profit, क्या सिर्फ एक ही मोटिव होगा कि सिर्फ और सिर्फ हमें पैसा कमाना है? Cannot survive for a long time, सिर्फ पैसा कमाने का सोचेगा तो वो बहुत लंबे समय तक के यहाँ पे दोस्तों नहीं चल पाएगा। To capture a big share in the market, अगर उसको मार्केट में बहुत बड़ा शेयर अपना करना है या अपनी बहुत सारी चीजों को इकट्ठा करना है, and to create the goodwill, businessman, अगर उसको गुडविल बनानी है, गुडविल दिखती नहीं है मगर दोस्तों यहाँ पे सर्वाइवल के लिए गुडविल सबसे ज्यादा जरूरी होती है। Businessman must have social and individual objective. Businessman की सोशल और इंडिविजुअल दोनों ही ऑब्जेक्टिव यहां होना जरूरी है, along with the economic objective of the earning profit. तो सोशल और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव के साथ में उसको यहां पे अपनी इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव को भी बनाना है, जिसमें उसको प्रॉफिट अर्न करना है। प्रॉफिट अगर अर्न नहीं करेगा तो फिर आगे चल के वो बिजनेसमैन सर्वाइवल कैसे कर पाएगा, इसीलिए प्रॉफिट भी अर्न करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थ्री।
स्क्रीन पे आ चुका है दोस्तों। Why does a businessman willingly undertake business risk? भैया कैसे निकाल लेता है वो समय रिस्क के लिए, कैसा सोच लेता है वो रिस्क के लिए? तो बिजनेसमैन वही पर्सन होता है जो रिस्क को हैंडल करना जानता है, तभी वो रिस्क को कन्वर्ट करता है दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट में। तो business is all about the risk and it is all about the profit. चलिए समझने की कोशिश करें। अब businessman willingly undertake the risk involve in the business activities. अब इसको ये पता है, अंदर से स्ट्रांग है वो कि यहाँ पे रिस्क तो है, रिस्क है मतलब लॉस भी है, और लॉस है मतलब यहाँ पे एक्सट्रीम प्रॉफिट भी है। तो लॉस का फियर अगर हटा दो तो ये it will converted into profit always. Because for bearing the risk businessman gets the reward of earning profit. अगर वो रिस्क ना ले तो प्रॉफिट ना हो, मगर जितना ज्यादा रिस्क लेगा, जितने रिस्क की तरफ बढ़ता जाएगा, उतना उसको क्या होता जाएगा, प्रॉफिट होता चला जाएगा। Risk is the price paid for getting profit. Risk क्या होता है भैया? प्राइस पेड होता है किसके लिए? आपके रिस्क के बराबर प्रॉफिट या तो आपके रिस्क से ज्यादा प्रॉफिट। ठीक है, रिस्क लिया तो प्रॉफिट होगा ही होगा। The businessman willingly bears risk because it brings profit which is the main motive of every business. Profit इसलिए होता है क्योंकि उसको पता है कि बिजनेस को स्टार्ट करना, बिजनेस को रोटेट करना, ये सारा काम जो है सिर्फ और सिर्फ इसीलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट जनरेशन हमें करना है। Generally the project with which more risk are involve, जहां पे प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, जहां पे रिस्क बहुत ज्यादा है, are involve generate more profit as compared to the less risky project. Less risky project है प्रॉफिट कम है, मोर रिस्की प्रोजेक्ट है प्रॉफिट ज्यादा है। इस तरीके से हमें समझ में आया भाई कि जो बिजनेसमैन है वो हमेशा रिस्क लेने के लिए तैयार होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। बोलता है name the service which is related to the following cases. इसमें से बताना है भाई कि ये सारे जितने भी टॉपिक्स दिए उसमें कौन सी सर्विसेज इन्वॉल्व है। The service which help in removing hindrances of the knowledge, ऐसी कोई सर्विस बताइए जो नॉलेज के बीच में जो भी बैरियर्स आ रहे थे उन सबको हटाने का काम करती है। The service which help in removing hindrance of exchange, ठीक है, ऐसी कोई सर्विस बताइए जो एक्सचेंज के हिंड्रेंसेस को खत्म करती है। The service which help in removing hindrances of place, जो प्रॉब्लम आती है प्लेस की उसको कैसे खत्म किया जाए। The service which help in removing hindrances of time, time के लिए जो भी हिंड्रेंसेस आती है, लोग कहते हैं कि 24 घंटे कम होता, मगर ये भी तो देखिए 24 घंटा सभी के पास है। वो इंडिया की बात करें, यूरोप की बात करें, पोर्चुगल की बात करें, जर्मनी की बात करें, या तो हम लोग एशिया के किसी भी एक छोटी सी कंट्री की बात करें, सब जगह टाइम बराबर है, मगर उसका सदुपयोग करना, उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The service which help in removing hindrances of the risk, तो ये सारी के सारी हमें जो हिंड्रेंसेस है उनको हटा के इनके नाम बताना है भाई। चलिए एक एक को हम लोग समझते हैं। सबसे पहला होगा भैया एडवर्टीजमेंट। क्या भाई? तो advertisement is the answer of जो हिंड्रेंसेस ऑफ नॉलेज है उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एडवर्टीजमेंट करना पड़ेगा, लोगों तक के पहुंचाना पड़ेगा। दूसरा है बैंकिंग। बैंकिंग किसके लिए होगा दोस्तों यहाँ पे? तो यहाँ पे बैंकिंग जो है वो कहता है कि भाई किसके लिए हो गए आप, तो ये बोल रहा है कि हिंड्रेंसेस ऑफ नॉलेज के बाद आता है हिंड्रेंसेस ऑफ एक्सचेंज, जिसमें फाइनेंशियल एक दूसरे से हम लोग एक्सचेंज कर सकते हैं। हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस के लिए हम लोग क्या बात करेंगे भैया, हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस के लिए हम लोग ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे। हिंड्रेंसेस ऑफ टाइम के लिए हम लोग क्या बात करेंगे दोस्तों, तो हिंड्रेंसेस ऑफ टाइम के लिए हम लोग बात कर सकते हैं कि भाई हमारे पास वेयर हाउस आ जाए, ठीक है। और हिंड्रेंसेस ऑफ जो है हमारा रिस्क जो है उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इंश्योरेंस करवा लेंगे दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोग सारे हिंड्रेंसेस को एक एक करके क्या कर सकते हैं, रिमूव यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव पे मैं आता हूं, स्क्रीन पे आ चुका है। Business involves only sale and exchange of goods for profit. Business क्या बोलता है कि मेनली यहाँ पे या तो सेल्स होगा या तो क्या होगा, परचेज होगा। काहे का भैया, गुड्स या सर्विसेज का। और इसका भी क्या करने वाले हैं हम लोग दोस्तों, exchange. Do you agree with this? क्या ये सही बात है? बिल्कुल सही बात है। बिजनेस में तो मेनली क्या होता है, sale and exchange of goods and services, ठीक है ना। चलिए, या तो purchase of goods and services, चलिए समझते हैं। No, business does not involve only sale and exchange. बिल्कुल सही बात है भैया, जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक्सचेंज हो यहाँ पे, okay, of goods and services for profit. किसके लिए? प्रॉफिट के लिए। The sale and purchase of exchange must be on regular basis, but यहाँ पे प्रॉफिट मोटिव नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें होनी चाहिए दोस्तों रेगुलर बेसिस पे। If a person sells his old scooter at profit, it does not constitute a business. भाई एक बार उसने बेचा और खत्म हो गई कहानी। तो बिजनेस होता है रेगुलर बेसिस पे, कभी भी एक बार नहीं होता दोस्तों, कभी भी एक चीज के लिए नहीं होता। तो इसको क्या करना पड़ता है दोस्तों, हमेशा कंटिन्यू रखना पड़ता है। ये सबसे ज्यादा जरूरी और ये इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों यहाँ पे बिजनेस में। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स स्क्रीन पे आ चुका है। Mister Bhuvan is a chartered accountant in a multinational company. Mister Bhuvan जो है चार्टर्ड अकाउंटेंट है मल्टीनेशनल कंपनी में। He gets 85,000 per month as his salary. उसको एक सैलरी मिलती है 85,000, अच्छी सैलरी है। On weekends Mister Bhuvan goes to nearly village and teaches some, some children. और वो भाई उसका पैशन है कि वो गरीब बच्चों को पढ़ाए, ठीक है। He does not charge anything from them, मगर वो उनसे कुछ भी पैसा नहीं लेता। He does it out of sympathy and concern for poor children. और ये किसके लिए करता है भैया? सिंपैथी और उसके लिए, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेस नहीं है, इसीलिए वो यहाँ पे ये चीजों को नहीं कर पा रहा है। This gives him mental and psychological satisfaction. इसको ये क्या मिलता है? एक मेंटल और साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन, मॉनेटरी सेटिस्फैक्शन इसको यहाँ नहीं मिलता। Working as a CA in an MNC refers to which type of human activity? ये एक कहानी दे दी पूरी। Teaching student in slum is which type of human activity? Identify the values followed by the Bhuvan. तो ये सारे इन लोगों को हम लोगों को डिटेल दे दिया और उसके बाद इसके क्वेश्चंस दे दिए। अब हम लोग इसके एक एक करके दोस्तों आंसर देंगे। तो पहला वाला जो हो गया वो इकोनॉमिक एक्टिविटी, क्यों? क्योंकि उसके बदले में उसको पैसा मिल रहा है। दूसरी हो गई नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, क्यों? क्योंकि उसको यहाँ पे साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। तीसरा value of love and care मिल रहा है यहाँ पे, और ये बोल रहा है वैल्यू ऑफ हेल्पिंग पुअर। तो इस तरीके से ये भुवन जो है बहुत अच्छा काम कर रहा है समाज के लिए, पैसा भी कमा रहा है, मगर यहाँ पे लव और सिंपैथी भी दोस्तों गेन कर रहा है यहाँ पे, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए हम लोग अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन स्क्रीन पे आ चुका है, differentiate between डिफरेंस बताना है। Anjusha running a bakery and Manjusha cooking food at home. भाई अंजूषा जो है एक बेकरी चला रही है और जो मंजूषा है जो क्या कर रही है भैया, फूड बना रही है कहाँ, होम में। Poultry farming and the mining. अब बताना भैया पोल्ट्री फार्मिंग और माइनिंग, ठीक है। डिफरेंस क्या है भाई, इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का डिफरेंस है। देखिए ये घर पे बना रही है तो ये साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन खुद के लिए और परिवार के लिए इकट्ठा कर रही है, मगर ये बेकरी चला रही है तो इसको क्या मिल रहा है भैया, यहाँ पे बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है और पैसा अच्छा खासा मिल रहा है, ठीक है। पोल्ट्री फार्मिंग एंड माइनिंग के बीच में क्या डिफरेंस है भाई, पोल्ट्री फार्मिंग इज जेनेटिक, मतलब चीजों को आगे बढ़ाया जा रहा है, हेरिडिटरी चल रहा है। और माइनिंग की बात करें तो ये हो गया एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री। एक्सट्रैक्टिव का मतलब होता है चीजों को क्या करना भैया, जमीन से निकालना और मार्केट में इसको बेचना। चलिए आगे बात करते हैं। Give an explicit example of each of the following. भैया एक एक एग्जांपल बताइए इसका। Any professional body and its associated profession, extractive industry, pure business risk या एंट्रीपोर्ट ट्रेड क्या होता है, इसका हम लोग को एग्जांपल बताना है। तो प्रोफेशनल बॉडी वो जो कि कहीं ना कहीं कंसल्टेशन फीस ले, दूसरा उसको कोई ना कोई स्किल आती हो, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। Medical council of India profession, medical या डॉक्टर, जो भी यहाँ पे मेडिकल फील्ड का है, या तो जो डॉक्टर है या तो जो यहाँ पे इंजीनियर है जिसको हम लोग आर्किटेक्ट भी कह सकते हैं, या ऐसा कोई बंदा जो अपनी स्किल के लिए पैसा ले रहा है किसी से, तो वो सब कुछ किसमें आ जाएगा, प्रोफेशनल बॉडी में आ जाएगा। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज में हम लोग बात करें तो माइनिंग आ जाता है, जमीन से चीजों को निकालना। हम लोग अगर प्योर बिजनेसेस की बात करें तो भैया लॉस जो है किसी भी चीज का, जैसे लॉस बाय फायर जो है उसका कोई भी यहाँ पे भाई कुछ भी कंट्रोल नहीं है, वो हो गया तो हो गया, ठीक है, नेचुरल कॉज है। एंट्रीपोर्ट की बात करें तो export from China and importing to, uh, USA, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है एक्सपोर्ट फ्रॉम चाइना, हम लोगों ने क्या करा भैया, चाइना से एक्सपोर्ट करवा लिया पूरा का पूरा सामान दे दिया उसको और इंपोर्ट करवा लिया यूएसए से, और ये चीज कर ली हम लोगों ने इंडिया से, तो इसको बोलते हैं हम लोग एंट्री पोर्ट, मतलब एक साथ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों होना एक ही जगह से, उसको बोलते हैं हम लोग entry port. Next question, question number 9 आ रहा है आपके सामने। Nancy make some beautiful paper flowers, और उसने क्या बनाया भाई, कुछ ब्यूटीफुल फ्लावर्स बनाए, and sells them to their neighbour for 600, और बेच दिया कितने में, 600 में। Her aunt Mrs Higgins prepares chocolates for supply to a local bakery who is engaged in a business activity. Why? क्यों भैया ये ऐसा कैसे, क्यों, कारण क्या है, चलिए हम लोग समझते हैं। Mister Higgins is doing a business, उनका काम क्या है, बिजनेस करना, मतलब ये प्योरली एक इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रही है दोस्तों, जिसमें उनको अच्छा खासा क्या मिलने वाला है दोस्तों, यहाँ पे पैसा मिलने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 आ चुका है हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है, Raveena is a good at stitching clothes, she stitch some clothes for an exhibition, she had planned some of these clothes were donated by her to orphan children. कुछ ऑर्फन, अ, जो चिल्ड्रंस होते हैं उनको ये देना चाहती कपड़े in her locality, while other clothes were sold in the exhibition, और अदर क्लोथ जो है वो बेच दिए किसमें, एग्जीबिशन में। How are the two activities different from each other, दोनों कैसे अलग-अलग है भैया, ठीक है, समझिएगा। सोल्ड इन एग्जीबिशन जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्यों, क्योंकि वो क्या कमा रहे हैं भैया, यहाँ पे पैसा कमा रहे हैं, ठीक है।
बट यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं कि भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी पूरी की पूरी हो गई तो भाई दूसरी कौन सी बची? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो ऐसी और वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thanks for watching all.